Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shubh Shubh Bolo. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। थैंक यू सो मच बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं, जब आप लोग कमेंट्स में आके बोलते हैं कि मेरा जो रीडिंग है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल के साथ वो रेजोनेट कर रहा है, मैच कर रहा है, तो अच्छा लगता है देख के। आज भी हम लोग एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन रीडिंग देखेंगे और विल सी के uh, जो पार्टनर है आपका उनका करंट एनर्जी uh, क्या है और uh, क्या एक्शन वो लोग लेने वाले हैं, आपका करंट एनर्जी क्या है, क्या एक्शन आपके तरफ से होने वाला है और द गाइडेंस। ओके, सो ये एक जनरल रीडिंग होगा, ये आपके साथ मैच कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, बट अगर ये आपके साथ मैच कर रहा है या कुछ पार्ट ऑफ द वीडियो अगर आपके साथ मैच कर रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे लेयर्स होते हैं वीडियोस में और हो सकता है कि पूरा वीडियो ही मैच करे या फिर अगर मैच नहीं भी हो, गाइडेंस डेफिनेटली आप लोग फॉलो कीजिएगा। पर अगर ये वीडियो आपको दिख रहा है या मैं आपको दिख रहा हूँ, देन इस वीडियो में कुछ ना कुछ मैसेज डेफिनेटली आपके लिए होगा। ओके, सो जनरल रीडिंग होगा और roles can be reverse. Okay, so उस हिसाब से देखिएगा। सो लेट्स सी के आपके पार्टनर का करंट फीलिंग्स क्या है, what is their current general energy. जब मैं कार्ड शफल करूंगा तो प्लीज आप शफलिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिएगा और अपने पार्टनर को इमेजिन कीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल में नए हैं उनको uh, इसलिए मैंने रिपीट कर दिया, जो लोग मेरे चैनल में पहले से हैं uh, उनको पता है कि uh, जब मैं शफल करता हूँ आपको कनेक्ट करना होता है। ओके ओके, थोड़ा सा स्टक एनर्जी अभी भी है जो शफल से समझ में आता है। The High Priestess and bottom of the deck is Six of Swords. Okay, so ये आई थिंक uh, ये जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है आपका, इसका जो मेन uh, उनका अगर फीलिंग मैं बोलूं तो uh, किसी ने शायद बहुत ही सीक्रेट सीक्रेटली और साइलेंटली शायद मूव ऑन किया है। ओके, हो सकता है कि जो आपके पार्टनर हैं ये बहुत ही चुपचाप आपसे दूर चले गए हैं, बिना कुछ बोले, बिना कोई एक्सप्लेनेशन के। ओके, मूव ऑन कर चुके हैं और इस वजह से नो कांटेक्ट है। आपको पता ही नहीं कि क्या रीजन है और वो गायब हो गए हैं बेसिकली, बहुत ही साइलेंट वे में। बट उनको ऐसा नहीं है कि कंफ्यूजन है या उनको पता नहीं कि किस रीजन की वजह से आ, <clears throat> वो मूव ऑन किए हैं उन्होंने।
उनको एब्सोल्युटली उनको पता है कि क्या रीजन है, उनको पता है, ये मैं उनका फीलिंग चेक कर रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि हाँ ठीक है मूव ऑन कर लिया, बट मूव ऑन के पीछे I think एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंड बहुत ही सीरियस कुछ रीजन है जो कि शायद उन्होंने आपको नहीं बोला है और बिना बोले ही I think secretly आपसे दूर चले गए हैं, मूव ऑन किया है। तो अभी भी वही है करंट फीलिंग अगर मैं बोलूं तो दे वो लोग चाहते हैं कि वो साइलेंट ही रहे और मूव ऑन करे। बेसिकली वो साइलेंट रहना चाहते हैं, उनके तरफ से कोई भी कम्युनिकेशन कुछ भी आ, वो अभी इस वक्त करना नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि चुपचाप ही रहे, सब कुछ समझते हुए, सब कुछ जानते हुए सिर्फ चुप रहे। Okay, so let me clarify this high priestess. Let's see why this high priestess is here. Okay, why, why and why? Okay, एक कार्ड जंप करके आ गया, वो मैं देखूंगा चेक करके। Okay, king of cups and eight of pentacles. Okay, और जो कार्ड जंप करके आया था वो था knight of pentacles in reverse. Okay, basically जो मैं देख रहा हूं <clears throat> आपके पार्टनर का चुप रहने का कारण यही है कि uh, उनके जिंदगी में अभी स्टेबिलिटी नहीं है। Okay, there is lack of stability. उन वो बहुत ही ज्यादा आपसे प्यार करते हैं, that is for sure. आपसे दूर जाने का जो रीजन है या ये नो कांटेक्ट का जो रीजन है वो आप नहीं हो, that is for sure, वो आप नहीं है। इस नो कांटेक्ट का रीजन कुछ और है। ओके, प्रॉबेबली मैक्सिमम जो मुझे लगता है वो यही है कि वो चाहते हैं कि उनके जिंदगी में पहले स्टेबल हो और उस हिसाब से वो मेहनत करना चाहते हैं, क्योंकि उनके जिंदगी में जो है अभी स्टेबिलिटी नहीं है, because ये रिवर्स आया है। सो लैक ऑफ स्टेबिलिटी, और वो चाहते हैं कि अभी खुद पे ध्यान दे, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पे, खास करके फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पे वो काम करे और उसके बाद वो एक सॉलिड uh, ऑफर लेके आपके पास आए विद अ प्रपोजल, और वो हार्ट टू हार्ट एक कम्युनिकेट करके फिर आपको बोलेंगे कि वो क्यों गए थे। ओके ओके सो अभी फ़िलहाल वो चुप रहना चाहते हैं। वो चुप रहना चाहते हैं और कुछ बोलना नहीं चाहते। अपने मन ही मन में उन्होंने प्लान कर लिया और धीरे धीरे मूव ऑन कर गए, बिना कुछ बोले। पर the reason is कि उनके लाइफ में स्टेबिलिटी is lacking stable नहीं है उनका लाइफ शायद फाइनेंशियली वो लोग स्टेबल नहीं है या फैमिली वाइज अपना खुद का पर्सनल फैमिली वाइज वो स्टेबल नहीं है या कुछ और रीजन हो सकता है। Something related with stability okay हो सकता है उनका प्रॉपर अपना खुद का घर नहीं है या कुछ भी हो सकता है। uh, इस वजह से वो uh, चाहते हैं कि उस चीज पे जो लैकिंग है अभी उस चीज पे वो काम करे ओके अपना एफर्ट दे प्रॉपरली और उसके बाद आपके पास एक बहुत ही खूबसूरत ऑफर लेके आए। शायद बाद में इनका कम बैक करने का एक इरादा भी है शायद, क्योंकि किंग ऑफ कप्स तो इसका मतलब यही निकलता है कि आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सो हो सकता है कि बाद में, अभी फिलहाल के लिए वो मूव ऑन कर रहे हैं। मूव ऑन करने का मतलब ये नहीं है कि वो पूरा हमेशा हमेशा के लिए वो आपको छोड़ के जा रहे हैं। They are just moving towards the calmer water मतलब थोड़ा सा वो शांति चाहते हैं पीस चाहते हैं, थोड़ा सा अकेले में वो रहना चाहते हैं और उस टाइम पे वो अपने ऊपर काम करना चाहते हैं स्टेबल होना चाहते हैं, उसके बाद वो शायद कम बैक करेंगे। और इस कम बैक के बारे में उनको I think idea भी है। ओके, उनको पता है मन ही मन में बट आपको कुछ बोला नहीं है basically okay so let's see आपका करंट फीलिंग क्या है आपका इंटेंशन क्या है आपका जनरल एनर्जी क्या है। अभी जब मैं शफल करूंगा तो प्लीज आप कार्ड के साथ कनेक्ट कीजिएगा आप और अपने बारे में सोचिएगा, पार्टनर के बारे में नहीं, क्योंकि ये आपका मैं एनर्जी चेक कर रहा हूं। Let's see what is the आपका करंट फीलिंग क्या है। एक कार्ड जंप करके नीचे गिर चुका है। Okay, hmm, all right, okay, so bottom of the deck seven of swords है और जो कार्ड जंप करके आया था that was king of wands. आपका जो करंट एनर्जी जो है वो ये है कि uh, किसी तरह का आपके साथ uh, एक तरह से कुछ धोखा या चीटिंग हुआ है शायद बहुत स्ट्रांगली, या फिर कुछ ऐसा न्यूज या ऐसा कुछ ट्रूथ आपको मालूम पड़ा है जिससे कि आपका पूरा जो रवैया है वो चेंज हो गया है, आपका एटीट्यूड चेंज हो गया है, कुछ शायद आपको मालूम पड़ा है या मालूम पड़ने वाला है, ऐसा भी हो सकता है, आगे भी ये चीज़ हो सकता है आगे जाके। तो कुछ एक कुछ चीटिंग वाला या फिर कुछ आ, क्या बोलूँ मैं? कुछ ऐसा चीज़ जो कि सडनली आपको मालूम पड़ा है जिससे कि आपका जो ट्रस्ट है जो विश्वास है जो भरोसा है भरोसा है वो थोड़ा सा हिल गया है बेसिकली तो इस तरह का एक एनर्जी और इस वजह से you are in this energy of ego आपके अंदर थोड़ा सा एटीट्यूड एरोगेंस ईगो इस तरह का चीज अभी जो है मैं देख रहा हूँ। Okay because of this cheating kind of energy कुछ हुआ है शायद। uh, इस वजह से uh, आपका अभी रवैया uh, इस तरह का हो गया है कि अगर आपके पार्टनर आए भी तो इस तरह का जो एनर्जी हुआ था मतलब जो चीटिंग हुआ था या फिर जो ट्रस्ट एक बार जो ट्रस्ट टूट चुका है फिर से उसको जोड़ना आपके लिए बहुत मुश्किल है। आपका अभी इस तरह का एक मेंटालिटी है। सो, आप अभी ऐसे एक मेंटालिटी में रहेंगे कि मैं खुद जाके झुकने नहीं वाला हूँ या वाली हूँ। अगर मेरे पार्टनर आते हैं और ये अगर वो एक्सेप्ट करते हैं कि उन्होंने जो भी उन्होंने चीटिंग किया है या कुछ किया है आपके साथ गलत किया है डिसेप्टिव एनर्जी या कुछ शायद ओके, तो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बोला भी था कि वो साइलेंटली आई थिंक भाग गए। उसी वजह से शायद आपका ये आप देख सकते हो इस फोटो में भी एक भागने वाला सीन है। तो इस वजह से शायद आपका एटीट्यूड अभी इस तरह का हो गया है। उनका चले जाना उनका कुछ ना बोल के चले जाना भी आपके लिए एक तरह से शायद चीटिंग है धोखा है कि मेरा पार्टनर बिना कुछ बोले मुझे छोड़ के कैसे जा सकता है या जा सकती है। ओके, इस वजह से आपका एटीट्यूड इस तरह का है कि थोड़ा सा एरोगेंस एटीट्यूड या फिर किसी पे जल्दी से ट्रस्ट ना नहीं करना और ईगो ईगो काफ़ी ज़्यादा ego okay let me clarify this King of Wands okay the Emperor exactly the Empress hmm and Knight of Wands the Lovers okay basically जो है <laughs> आपका मैंने जो बोला अभी ईगोइस्टिक रहेंगे आप थोड़ा सा off cold detach rude angry बहुत ही ज़्यादा एरोगेंस एटीट्यूड इस तरह का एनर्जी ये डबल कंफर्मेशन है। तो आपका भी फिलहाल आपका मेंटालिटी आपका फीलिंग बोलिए जो भी है वो उसी तरह का है। वो उसी तरह का है क्योंकि आपके मन में ये था कि ये जो पार्टनर है जो आपको छोड़ के चला गया है या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जिस पार्टनर की वजह से आप आए हो आप अभी भी स्टिल उस पार्टनर को अपना सोलमेट अपना पार्टनर अपना क्या बोलूं मैं, आइडेंटिकल मानते हैं। ओके, अगर आप रानी है तो वो राजा है, आप राजा है तो वो रानी है, इस तरह का आपका अभी भी स्टिल you feel के this is the best match that you have. Okay, आपका बेस्ट मैच है ये जो पार्टनर है, और आप एक दूसरे के लिए ही बने हैं, एक दूसरे के साथ ही आपका जोड़ी बन सकता है, किसी और के साथ नहीं। इस तरह का आपका एक मेंटालिटी है। और ये जो पार्टनर है, इनके चले जाने पे आपके जिंदगी में जो पैशन है, जो स्पाइसीनेस है, वो कम हो गया है, और इस वजह से आप बहुत ज्यादा गुस्से में हैं कि you are missing, you are missing that passionate energy, that spiciness, that romance, everything. तो आप मिस कर रहे हो, और इस वजह से आपका अभी एटीट्यूड और uh, रवैया थोड़ा सा चेंज हो गया है, which is very natural दो मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ। <laughs> ओके, सो लेट्स सी क्या एक्शन आपके पार्टनर लेने वाले हैं, कुछ लेने वाले भी हैं या नहीं। लेट्स सी क्या एक्शन लेने के चांसेस है, कुछ है कि भी नहीं, जो भी है देखता हूँ। ओके, सॉरी गाइज, मैं थोड़ा सा आज टायर्ड था, बट हाँ रीडिंग करना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे लोग नो कॉन्टैक्ट बहुत पेनफुल सिचुएशन होता है, सो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं रीडिंग स्किप ना करूँ। Eight of cups, the justice and two of cups, bottom of the deck the devil card. Okay, because मैंने बोला ना, uh, आपके पार्टनर का जो अभी का मैंने uh, उस टाइम पे भी उनका एनर्जी चेक करके भी सेम चीज़ बोला था, एक्शन वाइज भी सेम ही आ रहा है, they are moving on. Okay, they are moving on, वो इस सिचुएशन को छोड़ के दे आर गोइंग, वो जा रहे हैं बेसिकली। ओके, और uh, वो स्टिल, मैंने उस टाइम पे भी आपको बोला, फिर से ये कंफर्मेशन आया है, they still feel you as their soulmate. Okay, मतलब वो अभी भी आपको उनका पार्टनर, उनका सोलमेट, और आपसे अभी भी उनको बहुत ज्यादा प्यार है। वो जा रहे हैं छोड़ के, that is a different thing. Action wise भी मैं वही देख रहा हूँ, बट uh, वो अभी भी आपसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और वो चाहते हैं कि फिलहाल के लिए uh, वो इसीलिए मूव ऑन कर रहे हैं क्योंकि जो बैलेंस है या फिर uh, जो ऑनेस्टी है वो मिसिंग है। कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ था, ये चीटिंग वाला पोर्शन भी शायद कुछ ना किसी न किसी ने किसी को चीट किया होगा, ऐसा हो सकता है, या फिर कुछ भी एक ऐसा सिचुएशन हुआ है जिस वजह से आप दोनों के बीच का जो बैलेंस था रिलेशनशिप वाइज वो खो गया था।
और इस वजह से ये इंसान जो है ये इतना ज़्यादा टूट चुका है अंदर से कि वो चाहता ही नहीं अब एक मोमेंट भी आपके साथ रहना। वो मूव ऑन करना चाहता है या चाहती है और वो धीरे धीरे आगे, क्योंकि मूव ऑन वाला एनर्जी जो है वो बार बार इस रीडिंग में आया है। और bottom of the deck is the devil so definitely कुछ एडिक्शन अट्रैक्शन किसी और चीज़ में आ, हो सकता है या फिर किसी तरह का एक टॉक्सिसिटी या रिलेशनशिप थोड़ा सा टॉक्सिक हो गया था। आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा झगड़ा झमेला बहुत कुछ हुआ होगा इस रिगार्डिंग और अल्टीमेटली उन्होंने बिना कुछ बोले जाने का ही डिसीज़न लिया और वो मूव ऑन कर गए। और अभी भी मैं वही देख रहा हूँ अगर मूव ऑन नहीं भी किया है तो देर इज़ अ चांस कि वो मूव ऑन करे। बट इसका मतलब ये नहीं कि वो बाद में नहीं आएँगे। डेफिनेटली वो जस्टिस चाहते हैं कि जब ऊपर वाला चाहेगा जब उनके लाइफ में बैलेंस आएगा जब वो स्टेबल होंगे तब वो आपके पास आ सकते हैं। There is a chance okay in few cases okay in few cases ये जो इंसान है ये मेल फीमेल कुछ भी हो सकता है जो भी है ये मूव ऑन इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि इनको कोई नया शायद पार्टनर मिला है या मिली है। और जिनके तरफ़ इनका एक सेक्सुअल एडिक्शन एक अट्रैक्शन टाइप का है जो कि बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव नेचर का मतलब एडिक्टिव को हिंदी में मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं मतलब उस तरह का बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है उनका खिंचाव खिंचाव लगाव बट सेक्सुअल ओके शायद ये नया कोई इंसान है जिसके साथ वो अभी रिसेंटली कनेक्टेड हुए हैं और उनके साथ इस तरह का कुछ रिश्ता है उन, उनका और फिलहाल वो मूव ऑन करके शायद उनके साथ ही कुछ टाइम तक शायद रहेंगे जब तक वो स्टेबल ना हो जाए या उनका मेंटली वो ठीक ठाक ना हो जाए। उसके बाद शायद देर इज़ अ चांस कि आपके पास वापस आए बट ये कुछ परसेंट लोगों के लिए है ये हर एक के लिए नहीं है। हर एक के लिए नहीं है कुछ लोगों के लिए ये शायद ये वाला पोर्शन मैच खा सकता है ओके बाकी के लिए नॉर्मल उनका पार्टनर जो है नॉर्मल मूव ऑन किया है और they want के वो स्टेबल होके फिर वापस आए ओके let's see आपका करंट एक्शन क्या है। आप कुछ एक्शन लेने वाले हो कि नहीं या वाली हो कि नहीं जो भी है आपका एक्शन भी चेक कर लेते हैं आपके साइड से। ओके ओके The emperor वही same the empress and king of wands आपका ACTION आपका ACTION जो है यू आप चाहते हो कि खुद को लेवल अप करो, ऊपर रखो खुद को एम्परर और एम्प्रेस की लेवल पे ही आप रहो। और जो चीटिंग आपके साथ हुआ है, जो डिसेप्टिव काइंड ऑफ़ एनर्जी आपने कैरी किया है या फिर जो धोखा हुआ है, उसके कारण आप अभी फ़िलहाल जो है इसी एटीट्यूड में, इसी एरोगेंस में, इसी ईगो के साथ आप रहना चाहते हो। आप बिल्कुल भी झुकना नहीं चाहते। आप चाहते हो कि खुद खुद का लेवल अप हो और एक बॉसी टाइप का एक एनर्जी मैं देख रहा हूँ कि आप खुद कंट्रोलिंग पावर में आना चाहती हैं ओके पर फिर भी आपका अभी भी वही बार बार ये कॉम्बिनेशन आ रहा है, ये सेम कार्ड फिर से रिपीट हुआ। तो कॉम्बिनेशन वाइज भी आप स्टिल वही चाहते हैं कि ये जो पार्टनर है आपका, आप मतलब दिल से जानते हो कि ये पार्टनर आपके सोलमेट है, इनके साथ आपका जोड़ी सबसे ज़्यादा आपको पसंद है और किसी के साथ आपको नहीं लगता कि हो सकता है। तो आप खुद को इतना लेवल अप कर रहे हो या कर रहे हो ताकि वो पर्सन जब वापस आए तो वो आपको उस लेवल पे देखे। मतलब आप झुकना नहीं चाहते, किस झुकेंगे भी क्यों, बट वैसे ही थोड़ा सा एरोगेंस और एटीट्यूड थोड़ा सा ईगो अभी ज्यादा है। It is not pride, it's arrogance, it's ego that you are carrying right now. Okay, ऐसा नहीं है कि आप uh, गर्व महसूस कर रहे हो because आपने लेवल अप किया है या ऐसा कुछ नहीं है। आप ईगोइस्टिक एक नेचर में है कि मैं हूँ ही ऐसा, या फिर मुझे झुकना नहीं है, या उस इंसान को मेरे सामने आके झुकना होगा, उसको मेरे लायक बनना होगा, मेरे लायक काबिल बनना होगा, तब हम लोगों का जोड़ी बन सकता है। Though I have feelings for that person, but I am not going to bow down basically. Okay, so let's see के गाइडेंस क्या है। नो कांटेक्ट में भले ही आप हैं, बट आपका एरोगेंस, ईगो, एटीट्यूड इस वक्त बहुत ज़्यादा हाई है। तो I think आपका वाइब्रेशन भी अभी हाई होगा, आप बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं, एटीट्यूड है, हो सकता है कि घर वालों पे भी आप चिल्ला मिल्ली कर रहे हो और थोड़ा सा अभी उखरा उखरा और रूड रूड किस्म के नेचर में अभी आप हैं। ओके, इस तरह का आपका एनर्जी हो सकता है। Let's see क्या गाइडेंस है यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए।
स्पिरिचुअल मैसेज या गाइडेंस क्या आने वाला है यूनिवर्स की तरफ से। Okay, so we have king of pentacles, two of pentacles, ace of pentacles, okay, page of wands. Okay, so the guidance is के आपका ये जो डुअल माइंडसेट है, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, अगर आपको पता नहीं कि आपको आगे क्या करना चाहिए, अगर आप खुद के ऊपर काम कर रहे हैं, खुद के स्टेबिलिटी के ऊपर काम कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इट्स अ कंफर्मेशन कि आपको अपना स्टेबिलिटी, अपना अबंडेंस, अपना प्रॉस्पेरिटी, अपना आ, खास करके फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के ऊपर आपको काम करना होगा बहुत ज़्यादा। और अभी इस डुअल माइंडसेट से आपको बाहर निकलना है, क्योंकि एक बहुत ही पैशनेट सा कुछ चैप्टर आपकी ज़िंदगी में शुरू हो सकता है। ओके, एस ऑफ पेंटिकल्स एक brand new opportunity, brand new start आपके ज़िंदगी में शुरू होने के चांसेस है। हो सकता है कि जॉब वाइज, हो सकता है बिजनेस वाइज, हेल्थ वाइज, किसी भी सेक्टर में ये हो सकता है, बट बहुत ज़्यादा पैशनेट, बहुत ज़्यादा नया कुछ एक एनर्जी है किसी भी चीज़ के वजह, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग हो सकता है, बट वो शुरू हो सकता है आपकी ज़िंदगी में। ये कोई लवर भी हो सकता है या फिर फाइनेंशियली भी कुछ स्टेबिलिटी आ सकता है, जॉब वाइज, करियर वाइज, कुछ भी हो सकता है, बट जॉब करियर का ही मुझे लगता है ऐसा ही कुछ होने के चांसेस ज़्यादा है। शायद ऑफिस में कुछ नया, या फिर एक नया ऑफिस जहाँ पे आप, आप बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करोगे, या फिर ऑफिस में आप किसी इंसान, नए इंसान के साथ शायद आपका एक कनेक्शन हो सकता है, रिसेंटली स्टार्ट हो सकता है, जिससे कि आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव फील करें या उनके ऊपर काफ़ी, उनके तरफ आप काफ़ी अट्रैक्टिव फील करो। एक स्पाइसी, एक थोड़ा सा उस तरह का energy. Okay, so guidance wise यही है कि आप अपने ऊपर काम कीजिए और अपना ये जो बैक एंड फोर्थ जाना और कंफ्यूजिंग स्टेट ऑफ माइंड से बाहर निकलिए और अपने ऊपर काम कीजिए, अपने स्टेबिलिटी के ऊपर काम कीजिए। आई थिंक क्रॉस वॉचर्स जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, जो शायद स्टेबिलिटी की वजह से अपने पार्टनर को छोड़ के चले गए हैं, उनके लिए भी यही मैसेज है यूनिवर्स की तरफ से कि अगर आप स्टेबिलिटी के लिए अगर आप हार्ड वर्क कर रहे हैं या उस चीज़ का ही आपको डिज़ायर है तो प्लीज़ आप उस पर काम कीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओके, तो thank you so much for watching this video will see you in the next video हम आगे भी वीडियोस अलग अलग तरीके का भी वीडियो लेके आएँगे। uh, मैं अभी ट्रैवल कर रहा हूँ तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो रहा है वीडियोस रिकॉर्ड करना। बट नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन का मैं इसीलिए करता हूँ क्योंकि पेनफुल होता है सिचुएशन और आप लोग बहुत ईगर रहते हैं जानने के लिए कि क्या चल रहा है तो ये ज़रूरी होता है। इसलिए uh, मैं ट्राई करता हूँ जितना मैं ये वीडियो ला सकूँ। और आगे भी हम लोग नया वीडियोस लेके आएँगे। मेरे शॉर्ट्स भी आप लोग देखिएगा जो मैं यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड करता हूँ। मैं कभी बाहर जाता हूँ या कहीं घूमने जाता हूँ तो वो भी मैं अपलोड करता हूँ, वो भी शायद आपको अच्छा लगेगा तो आप वो देख सकते हैं, मैं अपलोड करता जाऊँगा। सो, बस thank you so much for watching this video. हम आगे भी मिलेंगे एंड टेक केयर।